किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़। आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम 20 और 21 सितंबर के मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। मध्य प्रदेश में इस समय नुकसान वाली बारिश का दौर चल रहा है। कल मध्य प्रदेश के अधिकतर जिलों में तेज बारिश हुई और कल रतलाम जिले में बाढ़ जैसी स्थिति पैदा हो गई। इस बारिश से किसानों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है, क्योंकि इस समय पर अधिकतर जिलों में फसलें कटाई की अवस्था में हैं। इस समय पर विदिशा, दमोह व टीकमगढ़ जिले में उड़द की फसलें खराब हो गई हैं और बारिश के कारण प्याज में भी जलेबी रोग का काफ़ी ज़्यादा अटैक हो रहा है और अधिकतर जिलों में सोयाबीन अब कटाई की अवस्था में है, लेकिन खेत में पानी भरा हुआ है। कुछ किसानों के खेत में पानी भरे होने के कारण सोयाबीन की फलियां काली पड़ गई हैं, इसलिए इस समय पर बारिश का रुकना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो सभी फसलें पूरी तरीके से ख़राब हो जाएगी। तो इस वीडियो में हम आगे बात करेंगे कि 20 और 21 सितंबर को मध्य प्रदेश में मौसम कैसा रहेगा, इन दो दिनों में मध्य प्रदेश के कौन-कौन से ज़िलों में बारिश होगी और कौन-कौन से ज़िलों में बारिश नहीं होगी। तो इसकी पूरी रिपोर्ट के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास आए घंटे के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। और किसान भाइयों, आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। किसान भाइयों, अगर 20 और 21 सितंबर के मध्य प्रदेश के मौसम की बात करें तो इस समय पर बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है, जिसकी वजह से मध्य प्रदेश में इस समय तेज़ बारिश हो रही है और यह बारिश आने वाले 48 घंटों में भी जारी रहने की संभावनाएं लग रही हैं। अगर जिलों के अनुसार बात करें तो टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, दमोह, सागर इन जिलों में बारिश की कोई ज़्यादा संभावनाएं नहीं है। हालांकि इन जिलों में भी आसमान में बादल छाए रहेंगे, जिससे कुछ क्षेत्रों में हल्की से मध्यम बारिश या फुहारें गिर सकती हैं। वहीं अगर बात करें कटनी, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, सिवनी, छिंदवाड़ा, जबलपुर, नरसिंहपुर, दमोह, सागर, रायसेन, होशंगाबाद, बैतूल, हरदा की, तो इन जिलों में मानसून पूर्ण रूप से एक्टिव रहेगा और इन जिलों में आने वाले 48 घंटों में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश तो कुछ स्थानों पर बारिश से अति भारी बारिश हो सकती है। इसके आगे बात करें उत्तरी जिलों की तो भिंड, मुरैना, ग्वालियर से लेकर विदिशा, भोपाल, सीहोर, देवास, खंडवा, बुरहानपुर और पश्चिमी जिलों झाबुआ, धार, अलीराजपुर इन जिलों में भारी बारिश की संभावनाएं बनी हुई हैं। मतलब कि इन जिलों में 20 और 21 सितंबर को काफ़ी तेज़ बारिश हो सकती है। अगर बात करें नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, आगर मालवा, इंदौर की तो इन जिलों में बारिश से अति बारिश वर्षा की संभावनाएं बनी हुई हैं। किसान भाइयों, इस प्रकार से देखें तो आने वाले 48 घंटों में मध्य प्रदेश में नुकसान वाली बारिश का दौर जारी रहने की संभावनाएं लग रही हैं और जिन क्षेत्रों की फसलें कटाई की अवस्था में हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। लेकिन हम तो यही चाहते हैं कि बारिश जल्दी से रुक जाए और किसान अपनी कटाई का कार्य पूर्ण करे। अगर नुकसान होता है तो हम उम्मीद करेंगे कि सरकार मुआवजे के तौर पर हमारी कुछ आर्थिक मदद करे। बाकी आपके ज़िले में अभी फसलों की कैसी स्थिति है कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।